हेलो फ्रेंड्स वेलकॉब टो और चैनल जहसी टेलेकूम दोस्तों हम आज आपके लिए मैट्रिक्स इपीबीए सिस्टम का जो एक मोडल है इसको बोलते हैं मैट्रिक्स इटर्निटी पी एन एक्स उसके बारह में हम आपको इंटरनल उसका जो टेकनिकल जानकरी है वो हम बोक्सिंग करेंगे और इसके अंदर क्या क्या काट्स आते हैं किसे इसके कनेक्टर साते हैं वो हम आपको टेक्निकल जानकरी बताना वाले हैं तो यह वीडियो एंड तक पूरा देखेगा दोस्तों ताकि यह पीबेस के बारे में आपको काफी सारी इंफोमेशन मिल पाए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से कर लीजिए ताकि हमारे यह से नए नए टेक्निकल वीडियोस हम आपके लिए लाते रहें तो यह दोस्तों इसको हम आपका टेक्निकल जानकरी देते हैं यहाँ पर देखिए दोस्तों यह कबने का नाम लिखा हुआ है मेंट्रिक्स कॉस्मेइक प्राइबेक लिमिटेट ठीके यह मेडि इंडिया प्रोडक है और यहाँ इसके ऊपर यहां पर इसका model number देख सकते है matrix IP-EPBX है दोस्तों यह एक चुली एक IP-based EPBX है ठीक है यह EPBS-IP-EPBX है यह normal EP-EPBX से फोड़ा अलग होता है इसमें काफी सारे future से हमें additional बिलते है और इसमें VUIP extension भी कर सकते है इसमें shift trunk भी दे सकते है और काफी सारे से inbuilt future इसमें आते है हाँ लेकिन जो VUIP features और shift trunk के लिए हमें खोड़ा additional hardware इसमें add करना होता है वो हम आपको next video में दिखाएंगे अभी यह product के लिए माज आपके लिए basic information लाए है देखिए product eternity PNX model है आया दोस्तों system का बहुत हम unboxing करते हैं आपको देखाते हैं इस system के साथ क्या क्या आता है पहले इसको कट्रों से कट लेगे हैं कर दोस्तों यह से खुलता है बोक्स और बोक्स के साथ अंदर यह ऐसा इस्टोलेशन का एक चार्ट आता है जिसमें सब system का map लिखा हुआ होता है तो जरा मैं आपको detail में बता दूँ यह इसका बोलते हैं यहां पे back panel side ठीक है eternity P6S plastic ठीक है तो यहां पे जो wall mounting कर सकते हैं इसको wall mounting का stud का यहां पे map भी यह हुआ है तो यह जो कागस का टुकड़ा है यह जो है पेपर इसको आप डैरेक्ट wall पे चिपका कि आप यहां पे direct dealing करके फिर इसको निकाल लेना है और वहां पे इस्टेक्स आदे और एक बॉक्स आता है तो यह main box को set ने कर देते हैं देखें दोस्ता यह main system और यह यहां पे extra box आता है तो पहले यह box को आपको रिखाते हैं इसको क्या आता है देखें तो यह हमें यहां पे system का main electric code भी जाता है जिससे हमारा system चालो होगा कि electric mains code है जो कि normal CPU हमारा computer में लगता है वही वाला electric code आता है तो इसको भी हम side में रख देते हैं और इसके साथ wall mount screw भी कम भी देती है जो कि काफी अच्छी quality के बनाए हुए है अब आता है main system के तो प्रेले तो हम इसको यहां से निकाल लेते हैं जो protective दिया हुए box इसको निकाल लेते हैं इसको यहां में रख लेते हैं इसको अब हमारा main system यहां पर देखने को मिलेगा देखिए फ्रेंड्स यह मेंट्रिस का EPBX सिस्टम eternity penx कोलते हैं इसको यहां पर मेंट्रिस कमनी का लोगो है और यह पूरा यह से बोडी आता है स्क्वेर साइज में और यह प्लास्टिक गोडी आता है पूरा front and back panel दोनों प्लास्टिक का बनाया हुआ है लेकिन प्लास्टिक का quality कासी अच्छा बनाया एक हमडी ने और यह मेट्ट फिनिस आता है यहां पर मेट्रिस का लोगो भी आप देख सकते हैं काफी attractive logo बनाया एक हमडी ने तो अब आपको जड़ा इसका सब साइड में यहां पर दिया हुआ है ठीक है और यह जो हमने आपको बताया था वीडियो के starting में जो wall mounting panel जो हमारा wall mounting screw होते है वो यहां पर दिये हुए उसके chain ठीक है यहां पर इसको direct wall mount कर सकते हैं और यहां पर product का model number आता है serial number आता है और यहां पर सब technical details आता है जो आपका टेलिको image को सब मालूब होता है फिर भी company यहां describe करके देती है और यह side जो है यह side यह very important है ठीक है यहां पर आपका जो elletic code होता है वो लगता है system का main score और यह यहां पर on-off switch दिया हुआ है जब यह system on होगा तो यहां पर green light पर जलेगा बेक side में यह इसका on-off switch है यहां पर आप इसको on-off कर सकते है system correct और यह यहां पर USB port दिया है जिससे थूरू आप इसमें USB पेंडर लगा कर आप जो कोई भी software या इसमें आपका system ready to use है system पर जाएंगे जब यहां से system on होगी तो यहां पर power in का चालो हो गया है और यहां पर दो port भी दिये हुए RJ45 port है computer land port जिसको बोलते है यह एक land port और यह एक band port ठीक है इसके थूरू आप आपका system online भी रख सकते है इसका programming है आप अपने laptop या PC या तो आपका जो local area network है उसके थूरू आपका यह system आप access कर सकते है उसमें आपको जो कुछ भी change करना वो आप change कर सकते है और यह port के थूरू आप system का call log भी निकाल सकते है इसमें कुछ software update करना तो वो भी आप land port ठीक कर सकते है यह यहां पर कंपनी का नाम भी है matrix eternity model matrix कंपनी है और eternity इसका है series है model का और दोस्तों important है यहां पर तीन screw दिए एक दो और तीन यह आपको screw खुलेंगे तो यह पूरा slide होके यह जो है cover वो खुल जाएगा और इसके अंदर आपको सब card mount करने का है ठीक है तो यह सब इसका basic information आया दोस्तों हम इसको open करके आपको दिखाता है यह आपको normal जो four parts screwdriver होता है उससे सिस्टम खुलता है तो यह आपको इसको एसे खुलना है देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे एक यह point एक यह और यह ठीक है हमने यह तीनों screw निकाल लिये है अब इसको कैसे खुल दिया आपको निकाते यह जो cover होता है इसको आप slide यह से आपको थक्का देना यह से और देखिए में दे रहा हूँए ठीक है यह से खुल गया इसको जड़ा भी जोर मत किजिएगा दोस्तों यह प्लास्टिक का बूड़ी आता है वना हुआ वना हुआ क्रेक हो जाएगा इसको आसाने से स्लेट करके आपको निकाल लेना है ठीक है यह तो हमने cover इसका open कर लिया अब आपको दिखाते हैं इसका अंदर का टेक्निकल चैन करें देखें दोस्तों यह सब इसका card mount किये हुए है फर्स्ट ओपल देखते हिए इसका यहां पर यह power supply दिया हुआ है यह पूरा power supply है जो पूरा covered आता है और उसके बाद यहां पर सब card mount किया है हमने देखें यह first card है यह second यह third फॉर्थ और यह five अभी हमने five card mount किया है और एक card इसमें लग सकता है six card जो इसका slot अभी खाली रखा है देखें यहां पर ठीक है तो यह से card इसके अंदर mount होते है तो इसका टुड़ा और आपको जंग करें देदे रहे है देखें दूस्तों यह इसका सब card का इसे connection होता है यह यहां पर RG45 connector आते है एक card में तीन connector होते है एक दो तीन ठीक है और यह सभी card में देखें तीन-तीन cable लगते है और यहां पर इसका card का जो है दिया हुआ था टेक्निकल डिटेल ज़रा आपको basic दिखा दूमें यह TWT यानि ट्रंक्लेन का और यह DKP phone और SLT ठीक है यहां पर सब लिखा हुआ टेक्निकल यह इसमें एक से चार SLT है यानि कि चार इंट्रकों है और इसमें चार ट्रंक्लेन है ठीक है यानि कि यह 4x4 card हुआ जिसमें चार ट्रंक्लेन है और चार इंट्रकों आपको मिलेंगे और यहां पर लिखा हुआ है SLT देखी जहां पर जो होगा hardware उसमें वह लेकर चार तक यानि चार और पांच छे और शात आठ यानि इसमें टोटल हुए 8 connection तो इसमें आठ इंट्रकों आपको मिलेंगे सेम यही card है 8 इंट्रकों और यह भी 8 इंट्रकों और इसमें देखिए यहां पर लिखा SLT ठीक है तो यहां पर SLT में एक ही यानि यह एक से लेकर चार तक यानि इसमें आपको सिर्फ चार इंट्रकों मिलेंगे तो इस तरह का दोस्तों इसमें सब बेजिक है इसका information और इसका connection कैसे करते है क्या करते है वह आपको next video में दिखाएंगे तो यह पूरा system matrix का तो दोस्तों कैसे लगा हमारे यह वीडियो आप हमें जरा comments में जरूब बताएगा और आपकी office में आप यह इंट्रकों system यूज करते है matrix की कोई भी model आप यूज करते है तो हमें comments में जरूब बताएगा और इसकी technical जानकारी पाने के लिए भी आप हमें comments में ऊच सकते हैं तो हम आपके प्रस्नों का जवाब जरूर से देंगे और friends अभी तक आपने उमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जरूर से कर लिजिए thanks for watching जई बारत